हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का teaching goals के इस लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। सो, हरियाणा के अंदर एक और रेगुलर वैकेंसी आपके लिए रिलीज़ की गई है और मैंने ये सीरीज़ आपके लिए स्टार्ट कर रखी कि जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हो वो यहाँ पर अप्लाई कर सके। तो अगेन आपकी ये पोस्ट जो वैकेंसी है फिर से APS के लिए आई है और सबको पता है भाई APS यानी कि आर्मी वेलफेयर एजुकेशन सोसाइटी की तरफ से आपका हर साल एक पेपर होता है जो कि आपको एलिजिबिलिटी दे के जाता है। आप APS के स्कूल में यहाँ पर अप्लाई कर, कर पाते हो। अगर आपने वहाँ पर स्कोर कार्ड अगर हासिल किया है, अगर आपके उसके अंदर सौ में से अगर पचास नंबर यानी कि फिफ्टी परसेंट मार्क्स का क्राइटेरिया आपको चाहिए होता है। तो ए डब्ल्यू एस का एक जो एग्ज़ाम है वो आपको हर साल सितंबर में रिलीज़ होता है और अक्टूबर नवंबर में आपका इसका एग्ज़ाम हो जाता है। नवंबर से दिसंबर में आपका एग्ज़ाम हो जाता है, हर साल होता है वो। तो चिंता नहीं करो, अगर किसी ने नहीं दिया है तो भी ये छूट देते हैं। अगर आपने ए डब्ल्यू एस का एग्ज़ाम नहीं दिया है तो भी आप aps के इंटरव्यूज़ में बैठ सकते हो। बट आपको जैसे अगर आप ज्वाइन कर जाते हो, जैसे अगर आपने इंटरव्यू क्लियर कर लिया तो फिर आपको विद इन टू ईयर उस ए डब्ल्यू एस के एग्ज़ाम को आपको क्लियर करना होता है। बस सिंपल सी चीज़ है। तो अम्बाला कैंट के अंदर patiala संगरूर में आपकी वैकेंसीज देखने को मिलेगी। डिटेल नोटिफिकेशन भी इनका आया है, तो मैं आपके साथ डिटेल में भी सारी चीज़ें डिस्कस करूँगी और आपको हर चीज़ यहाँ पर इस वीडियो में क्लियर हो जाएगी। पीजीटी के अंदर आपकी वैकेंसीज आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हो। टीजीटी में आपको काफ़ी सारी वैकेंसीज और prt के अंदर आपको एक वैकेंसी देखने को मिलेगी। बाकी वैकेंसीज मैं आपके डिटेल के डिटेल में भी डिस्कस करूँगी। ये आपका ना एक शॉर्ट नोटिस टाइप है जो कि एक न्यूज़पेपर में आया है, मैं पहले आपको ये दिखा देती हूँ, ठीक है। तो सारी चीज़ें अब देखो, एज वगैरह बहुत ही सिंपल सा होता है, इसमें बढ़िया होता है, इसमें एज का कोई दिक्कत नहीं होता। चालीस साल आपकी एज होनी चाहिए अगर आप फ्रेश कैंडिडेट है। अगर आप एक्सपीरियंस्ड कैंडिडेट है तो फिर आपका सत्तावन साल होनी चाहिए। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन हम डिटेल में, जो डिटेल एडवर्टाइजमेंट है उसमें डिस्कस करेंगे। O S T card as applicable, अब ये ओ एस टी कार्ड के बिना भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हो, तो वो भी सारी चीज़ें कर लेंगे। और सी टेट और टेट जो है वो आपका कंपलसरी है भाई, यानी कि अगर आपने सेंट्रल टेट दिया है जो कि हर स्टेट में आप अपना जो सी टेट होता है वो अगर दिया है, या फिर हर स्टेट का जो डेफिनेट जो सेपरेट टेट होता है अगर आपने वो भी दिया है, हरियाणा का है, यूपी का है, झारखंड का है, कहीं का भी है, तो वो वो कैंडिडेट भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और एक चीज़ और जो मैं यहाँ पर आपको बता दूँ कि आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन यहाँ पर नहीं करना है। हंड्रेड रुपीज़ के साथ आपको यहाँ पर एक फॉर्म मैं आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड कर दूंगी। उस फॉर्म को आपको जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स वगैरह उसके साथ अटैच करते हुए आपको डायरेक्टली स्कूल में जाकर के इसे अप्लाई करना है। यानी कि डिमांड ड्राफ्ट आपको बनाना है किसके फेवर में, armypublicschool के फेवर में, armypublicschool ambala cantt के फेवर फेवर में। और एप्लीकेंट को जो है खुद जाना पड़ेगा स्कूल के अंदर, और ये आपको एड्रेस दिया गया है, ये पिन वगैरह दिया गया है, और बाईस जनवरी से पहले आपको ये फॉर्म भरना होगा, ठीक है। पोस्ट जो है वो ट्रांसफरेबल होती है, ये एक अच्छी बात है क्योंकि एक पक्की भर्ती है, आपकी परमानेंट जॉब है। तो अगर आप ए एक APS से अगर आप दूसरे APS में जाना चाहते हैं तो आपको ट्रांसफ़र यहाँ पर मिल जाता है। अब डिटेल में आपके साथ डिस्कस कर लेते हैं कि क्या कुछ है इस भर्ती के बारे में।
डिटेल एडवर्टाइजमेंट है ये, जो आपका आठ पेजों का पेज का है। मैं आपको ये समझा देती हूँ सारी चीज़ें इसमें शॉर्ट्स में आपको शॉर्ट में बता देती हूँ और ये पूरा एडवर्टाइजमेंट और एप्लीकेशन फॉर्म भी मैं आपके साथ टेलीग्राम पर शेयर कर दूँगी। तो ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट सबको पता है, मैंने अभी जस्ट आपको बताया कि ए डब्ल्यू एस जो है हर साल आपका ओ एस टी यानी कि ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट आपको डिसाइड करती है, जिसके अंदर आप अगर आपने फिफ्टी परसेंट मार्क्स अगर हासिल किए तो आपको एक स्कोर कार्ड प्रोवाइड किया जाता है और इस स्कोर कार्ड के दम पर आप ए पी एस के अंदर इंटरव्यूज़ में बैठते हो, ठीक है, क्योंकि ये कंपलसरी है। हालांकि ये मैंडेटरी नहीं है, क्यों नहीं है? क्योंकि आप इंटरव्यू में बैठ तो जाओ लेकिन ज्वाइन करने के दो साल के अंदर आपको इसे क्लियर करना ही होगा अगर आपने नहीं पेपर दे रखा है। इतनी चीज़ें आपको समझ में आई। अब वैलिडिटी जो है वो दो हज़ार तेईस में अगर किसी बंदे ने अगर अप्लाई किया है ए डब्ल्यू एस का एग्ज़ाम और अगर वो क्लियर है तो उसका वैलिड होगा पूरी लाइफ के लिए। लेकिन इससे पहले अगर आपने कभी भी ए डब्ल्यू एस का एग्ज़ाम दिया तो वो आपका तीन साल के लिए वैलिड होता था, ठीक है, तीन साल के लिए वैलिड होता था। लेकिन इस वैलिडिटी को भी आपका पूरा लाइफ टाइम के लिए जो है एक्सटेंड हो जाएगा वो अगर आपने दो हज़ार तेईस से पहले दिया है। उसके लिए कुछ कंडीशंस इन्होंने यहाँ पर रखी है, अगर इन कंडीशंस को आप फुलफिल करते हो तो आपका दो हज़ार तेईस से पहले का भी ए डब्ल्यू एस क्या हो जाएगा, फुल टाइम हो जाएगा, ठीक है, यानी कि लाइफ टाइम के लिए वैलिड हो जाएगा। अदरवाइज वो तीन साल के लिए होता था। तो अगर पहली कंडीशन ये है कि candidate should have served in, आप किसी भी C B S E recognise school में आपने तीन साल के लिए यू शुड हैव सर्व, आपने तीन साल के लिए काम किया हो, ओ एस टी आपने जैसे ही पास किया, ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट आपने जैसे ही पास किया, तो उसके बाद आपका तीन साल का एक्सपीरियंस मांग रहे हैं सी बी एस ई में अगर आपने किया हो तो आपकी जो वैलिडिटी है वो लाइफ टाइम हो जाएगी अगर आपने दो दो हज़ार तेईस से पहले दिया है। दूसरी है, अगर आपने किसी भी pgt, tgt, prt post पर अगर सर्व किया है तो आप यहाँ पर एलिजिबल हो जाते हो for employment in APS. Third है, employment so taken up should be unbroken service of at least nine continue नौ महीने की आपके किसी भी एकेडमिक सेट इसमें ना हो जाएंगे, हो ही जाएंगे, मतलब सबका ऑलमोस्ट हो ही जाएगा, तो डोंट वरी अबाउट दैट. आपका जो है अभी राइट now तो लाइफ टाइम के लिए वैलिड हो ही गया ओ एस टी, ठीक है, तो ये आप ध्यान में रखेंगे। इसके अलावा जो एलिजिबिलिटी की बात करी गई है वो एलिजिबिलिटी भी देख लेते हैं। Who have short listed as per the, तो इसमें वही चीज़ें बताई गई है कि आपका जो ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट है वो मैंडेटरी नहीं है इंटरव्यूज़ के लिए, अगर आप ज्वाइन करते हो तो मैंडेटरी है, ठीक है। तो वो मैंने आपको चीज़ें बता दी है, बाकी इस चीज़ को रिपीट करने से कोई फ़ायदा नहीं है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपको यहाँ पर जो है क्वालिफिकेशन बताई गई है। पीजीटी के लिए आपको बीएड चाहिए होता है और एक चीज़ और कि आपको फिफ्टी परसेंट मार्क्स चाहिए होता है, जिस सब्जेक्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो उसमें तो एटलीस्ट आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स ज़रूर हो, ठीक है। तो बीएड आपको यहाँ पर फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ ही, टीजीटी में अगर आपकी है फिफ्टी परसेंट तो आप अप्लाई कर सकते हो, बीएड मांगा है वो भी पचास परसेंट के साथ मांगा है। पीआरटी में भी ग्रेजुएशन आपके पास हो पचास परसेंट के साथ, अगर आपका डिप्लोमा वगैरह है तो भी आप यहाँ पर भर सकते हो पचास परसेंट के साथ। अगर आपने बीएड कर रखा है या फिर आपने एलिमेंट्री में अगर बीएड कर रखा है तो भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, बट उसके लिए आपको एक ब्रिज कोर्स यहाँ पर करना होता है, जो इस बारे में मुझे लगता है सभी लोग अवगत होते होंगे कि पहले के वी एस वगैरह में भी ऐसी चीज़ें होती थी, अब तो चलो टोटली बीएड वालों को बाहर कर दिया गया है, बट बीएड वालों को भी यहाँ पर, अ, जो है कम, अ, आप कर सकते हो अप्लाई, ठीक है। तो लेकिन इसमें आपको एक जो, अ, पी डी, पी ई टी और ब्रिज कोर्स आपको एक करना होता है जो कि prt लेवल का होता है, ठीक है, तो वो आपको यहाँ पर करना होता है। तो ये चीज़ है जो आप ध्यान में रखेंगे। इसके अलावा जो नोट यहाँ पर लिखा है ना, वो ये लिखा है कि आपको मिनिमम पासिंग परसेंटेज जो है वो आपका 50% होना ही चाहिए है। अगर कैंडिडेट ने स्कोर नहीं किया है 50% marks in each of the subject in which they have graduated post post graduated, यानी कि आपके 50% नंबर तो भाई होने ही होने चाहिए हैं सेपरेट सब्जेक्ट में। अगर इन केस ऐसा नहीं है तो फिर क्या होंगे, तो फिर आप अपने से कम जो आपका जो है, जैसे पीजीटी के नीचे tgt आता है और tgt के नीचे prt आता है, तो आप ऐसे अप्लाई कर सकते हो। मान लो अगर आपके पीजी के अंदर 50% मार्क्स नहीं है तो फिर आप tgt पोस्ट पे अप्लाई कर सकते हो। अगर आपके tgt के अंदर 50% मार्क्स नहीं है तो फिर आप prt में अप्लाई कर सकते हो। ये यहाँ पर कहने की बात करी गई है, ठीक है। सीटेट और टेट यहाँ पर मैंडेटरी है, बिल्कुल मैंडेटरी है। यहाँ पर लिखा है नोट मैंडेटरी, और ये नोट मैंडेटरी किसके लिए लिखा है, जो ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट है उसके लिए लिखा है। लेकिन अगर आप, अ, ज्वाइन करते हो aps के अंदर तो फिर आपका सीटेट और टेट जो है बिल्कुल पूछा जाता है और वहाँ पर उस टाइम ये मैंडेटरी है, ठीक है। अपॉइंटमेंट के टाइम आपका चेक किया जाएगा। जब आपका इंटरव्यू होगा उससे पहले आपके सारे डॉक्यूमेंट्स की स्क्रूटनी होती है, तो ये मान के ना चलें कि भाई आपका चेक नहीं होगा, बाद में चेक होगा, तो सारी चीज़ें चेक वगैरह होती है, ठीक है। तो ये ध्यान में रखेंगे आप सभी। नेक्स्ट पे चलते हैं, तो आपको देखो यहाँ पर जो आपकी जो सब्जेक्ट्स हैं उनके एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपको यहाँ पर दिए गए हैं, वो आप अपना देख सकते हो, ठीक है। एक का अगर बताऊं तो यहाँ पर अब भाई सबको पता है क्या होता है, अगर पीजी पोस्ट की अगर बात करूँ पोस्ट ग्रेजुएशन, तो आपको सबको पता है भाई जो बीएड है वो चाहिए होता है 50% मार्क्स के साथ आपने, तो वो रिपीट नहीं कर रही हूँ, आप अपने, अ, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग इस चीज़ को देख लेना, ठीक है। तो पीजीटी के हैं ये सारी चीज़ें। उसके बाद अगर tgt की बात करें तो tgt में सबको पता है क्या होएगा, tgt में आपको 50% मार्क्स चाहिए, आपको बीएड भी आपके पास हो, अगर आपने एमएड कर रखा है तो भी आपका चलेगा। सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन एक बार चेक कर लेना tgt के, संस्कृत का, हिंदी का, इंग्लिश का, एसएसटी, मैथमेटिक्स, साइंस, ये अपना भाई ज़रूर चेक कर लेना, ठीक है। हालांकि जो कंप्यूटर साइंस वाले हैं उनके लिए बीएड यहाँ पर कंपलसरी नहीं है, ठीक है, तो ये ध्यान में रखेंगे। और बीएड जो है वो ज़रूरी है, उसके बाद सीटेट ज़रूरी है, और आपका जो प्रोफिशिएंसी ये सिंपल सी चीज़ है, और आपके कंप्यूटर के अंदर आपकी नॉलेज वगैरह सब चेक करी जाती है, तो ये आपको चीज़ें ध्यान में रखनी है, ठीक है। तो मुझे नहीं लगता इतना कुछ ज़्यादा है और इसमें बताने का, बाकी आप पूरा इसमें अच्छे से पढ़ सकते हैं। ये पूरी आपको एलिजिबिलिटी खुद से ही अच्छे से पढ़ लेनी है ताकि आपको समझ में आ जाए, बाकी मैंने शॉर्ट में आपको बता ही दिया है। एक बारी मैं आपको एप्लीकेशन फॉर्म और दिखा देती हूँ।
ये है एप्लीकेशन फॉर्म जिसको आपने फिलअप करना है, पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो लगानी है और अपना सब्जेक्ट वगैरह सब यहाँ पर जो लिख लेना है, ठीक है। आप school where you would like to work, आपको यहाँ पर सारी चीज़ें लिखनी है और पर्सनल डाटा वगैरह सब, ये सब तो आप फॉर्मली भर ही लेंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी, कोई सा एग्जामिनेशन एंड ऑल, ठीक है। Have you cleared C S B अगर आपने करा है कि नहीं करा है तो वो सब इसमें आप मेंशन कर देंगे, करा है तो कर देंगे, नहीं करा है तो नहीं करेंगे। एक्सपीरियंस वगैरह सब आप मेंशन कर देंगे। तो ये पूरा आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करना है, उसके साथ साथ हंड्रेड रुपीज़ का डीडी बनवाना है और आपको अपने जो भी एडिशनल जो भी आपको जो डॉक्यूमेंट्स है वो सभी अटैच करके आपको हार्ड कॉपी जो है वहाँ पर स्कूल में जा कर के सबमिट करनी है, तभी आपका फॉर्म अप्लाई माना जाएगा। इसके अलावा एक कैंडिडेट का कल मैसेज आता है कि मैंने सौ रुपये नहीं दिए हैं, फॉर्म फिल कर दिया है क्योंकि वो ऑनलाइन था। तो ऐसा मत करो भाई, अगर सौ रुपये बोला गया है तो आपको भरने होंगे वो सौ रुपये, ऐसा नहीं होता है, तो फिर वो आपको आउट कर देंगे वहाँ से, ठीक है। तो आप पूरी चीज़ों को ज़रूर देखा करो। चलो इस वीडियो में इतना ही है, उम्मीद करती हूँ कि जिसको पसंद आया होगा ज़रूर लाइक करें, सब्सक्राइब कर लीजिए teaching goals को, बिल्कुल फ्री है सब्सक्राइब करना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, thank you, thanks for watching me.